नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ajit dobhal की रणनीति और सूझबूझ का पूरा हिंदुस्तान दीवाना है। उनके भौकाल से पाकिस्तान खौफ खाता है। दुनिया के तमाम हुक्मरान उनके कायल हैं। अपनी काबिलियत पर इतराने वाला चीन भी ajit dobhal की नीति से चित हो जाता है। देश ही नहीं बल्कि विश्व भर में उनकी तूती बोलती है। इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा लीजिए कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका तक ajit dobhal की तारीफ करता है। वहीं भारत के N S A जब भी दुनिया के दौरे पर जाते हैं तो कुछ ना कुछ भारत के लिए बेहतरीन काम करके ही आते हैं। अभी हाल ही में वो दिन भर के दौरे पर oman पहुंचे थे। दिन भर का oman का ये दौरा सामान्य नहीं था, क्योंकि अरब सागर के किनारे बसे इस देश से डोभाल भारत के लिए एक बड़ी ताकत लेकर आए। दरअसल उन्होंने यहाँ बेहद जरूरी डुक्म port का दौरा किया। जानकारी देते चलें कि मस्कट ने यहाँ भारतीय नौसेना को खुली छूट दे रखी है, जिसके बाद ये भारत का एक बड़ा ठिकाना बन गया है। oman के इस कदम से हिंद महासागर क्षेत्र में भारतीय सेना की मौजूदगी मजबूत हुई है, जिसके बाद भारत के इस मास्टर स्ट्रोक से पाकिस्तान और चीन की टेंशन बढ़ गई है। मतलब ग्वादर port पर अगर चीन बैठा है तो भारत ने ईरान के चाबहार और oman के डुक्म port पर पोजीशन लेकर अपनी स्थिति बेहद ज़्यादा मजबूत कर ली है, जिससे पता चलता है कि भारत का भौकाल अब पूरी दुनिया में बुलंद हो रहा है और N S A ajit dobhal Bharat की ताकत बढ़ाने में सबसे अहम भूमिका निभा रहे हैं। भारत के लिए अहम है डुक्म port. डुक्म port की लोकेशन ऐसी है जहां से oman की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर में भारत अपना प्रभाव कायम रख सकता है। डुक्म में भारत की मौजूदगी से हिंद महासागर को लेकर सुरक्षा चिंता कम हो सकती है, जहां चीन लगातार अपनी मौजूदगी बढ़ा रहा है। इससे भारत की समुद्री क्षमता भी बढ़ेगी। यह हिंद महासागर के उत्तर पश्चिम में है। खास बात यह है कि डुक्म port के जरिए अदन की खाड़ी और लाल सागर तक भारत की पहुंच आसान हो जाएगी। गौरतलब है कि भारत और oman के बीच रिश्ता बेहद शानदार हमेशा से रहा है। दोनों देशों के बीच ब्रिटिश काल से ही रिश्ते बरकरार हैं। भारत की आज़ादी के बाद ये संबंध और ज़्यादा मजबूत हुए। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब मस्कट में भारतीय दूतावास खुला तब दोनों देशों की दोस्ती और ज़्यादा बढ़ी। वहीं मोदी सरकार जब दो हज़ार चौदह में आई तो उसके बाद इस रिश्ते को बेहद ज़्यादा रफ्तार मिली है। इसी कड़ी में N S A ajit dobhal ने oman से बातचीत करके भारत को और ज़्यादा मजबूत किया है और अब आप पूरा मामला समझने के बाद ये कह सकते हैं कि भारत निश्चित तौर पर चीन की टेंशन बढ़ा रहा है। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक अधिकारियों ने बताया कि स्थानीय प्रशासन ने डोभाल को विस्तार से प्रेजेंटेशन दिया है। इसमें निवेशकों के लिए अवसर, सौ प्रतिशत मालिकाना हक की संभावनाएं, कर से छूट, प्रमोशन प्राइस आदि शामिल हैं।
दरअसल oman डुक्म के करीब रास मरकज में स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व तैयार करना चाहता है। ऐसे में दोनों देशों के बीच सहयोग लगातार बढ़ रहा है। वहीं अब N S A ajit dobhal का oman का दौरा बेहद खास साबित हुआ है और इससे भारत की भी ताकत बढ़ी है, साथ ही oman को भी भारत का एक बड़ा साथ मिला है। फिलहाल जिस तरीके से N S A ajit dobhal, Bharat के विदेश मंत्री एस Jaishankar, इसके अलावा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी दुनिया में भारत का भौकाल बुलंद कर रहे हैं और हर देश से भारत के रिश्ते बेहतर कर रहे हैं, उसको लेकर आपकी राय क्या है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं।